Hello everyone, welcome back to my channel that is English field. तो फ्रेंड्स, आपको पता है ऑलरेडी कि हमने testseries स्टार्ट कर रखी है वोकैब की। अभी हम idiom and phrases कंप्लीट कर रहे हैं जिसमें हम अपना लेवल इंक्रीज करते जाएंगे, ठीक है, जैसे जैसे लेक्चर्स आगे बढ़ते हैं। और उसी सीरीज़ में आज ये हमारा लेक्चर सेकेंड है। इसको आप ज़रूर देखें, अटेम्प्ट करें और आपके जितने भी आंसर्स होते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। So without making any delay let's start. So our first question is, she could never measure up to her parents' expectations. ठीक है, she could never measure up to her parents' expectations. Expectations का मतलब आप समझते हो, जो आप किसी से भी आशा रखते हो, होप रखते हो किसी चीज़ की, एक्सपेक्ट करते हो वो चीज़, ठीक है। तो reach the level, work is hard, assess the amount, increase her height. इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा रीच द लेवल, ठीक है। मतलब आप किसी की आशाओं पे खरा नहीं उतरते, ठीक है। She could never मतलब वो कभी भी अपने पेरेंट्स की जो इच्छाएं हैं, जो उम्मीदें हैं, उस पे खरा नहीं उतरती। तो इसका सीधे से क्या होगा, रीच द लेवल, मतलब उस लेवल पर उनके एक्सपेक्टेशंस के लेवल तक वो कभी नहीं पहुंची, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर होगा A. The next one, the little girl with her flawless performance stole the show. Stole the show मतलब कुछ आपने चुरा लिया, स्टील से ही है स्टोल, क्या चुरा लिया आपने, ठीक है। Won everybody's praise, won everybody's heart भी हो सकता था यहाँ पे, ठीक है। तो इसीलिए मैं हमेशा बोलती हूँ कि कोई भी चीज़ हो उसको कंसेप्ट वाइज पढ़िए, वही आपको अपनी सफलता तक पहुँचाने का सबसे सटीक तरीका है। बाकी बोलने की हज़ार बातें होती है, लेकिन जिस हिसाब का आप कंपटीशन है, जो लेवल है, जो एग्जाम की डिमांड है, बार-बार मैं कोशिश करती हूँ कि मैं अपनी तरफ से बेस्ट आपको बता पाऊँ, अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर कर पाऊँ और आपको एक राइट गाइडेंस प्रोवाइड कर पाऊँ। तो मैं बार-बार कहती हूँ आप कंसेप्चुअल बेस से पढ़ो प्लीज़, आप रटाफिकेशन मत करो। बाकी आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, ठीक है। तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा वन एवरीबडीज प्रेज। प्रेज क्या होता है, जब हम किसी की तारीफ करते हैं, किसी, अ, की मेहनत को सराहते हैं, किसी की परफॉर्मेंस को सराहते हैं, किसी के किसी ऐसे काम को हम सराहते हैं कि yes you have done good job, तो उसको कहते हैं won everybody's heart, won everybody's praise. I hope ये क्लियर हो गया होगा। C is the correct answer. The thief was on good terms with the police, ठीक है। The thief was on good terms मतलब कि जो उसका टर्म्स थे, उसका जो नेचर था वो कैसा था, वो अच्छा था। गुड टर्म्स से ही आपको पता चल रहा है। तो उसका नेचर कैसा हो जाएगा, फ्रेंडली हो जाएगा, उसका नेचर बहुत कोऑपरेटिव होगा। आप किस तरीके से किसी फ्रेज को यूज़ किया जा रहा है, किसी इडियम को यूज़ किया जा रहा है उस सेंटेंस में, तो वो उसके कंसेप्ट, उसके यूसेज पे डिपेंड करता है। आप कितना भी रट लो, सेंटेंस में जब वो आएगा तो हो सकता है कि आप उसको क्लियर ना कर पाओ कहीं, ठीक है। तो उसका कंसेप्ट समझो, फिर वो कैसे भी सेंटेंस में आ जाए, you will be able to understand what the question is asking. Now moving on to next one, John's offer of help was turn down by the police. ठीक है, टर्न डाउन मतलब कि किसी चीज़ को आ, आप कह सकते हो कि बंद करना, ठीक है, तो बंद करना, अब इसमें क्या आएगा, मना करना, रिफ्यूज्ड। जॉन ऑफर, तो यहाँ पे ऑफर की हमने बात की है, तो वो क्या किया उसने, मना कर दिया पूरी तरीके से। C is the correct answer. To be at sea, a family voyage, lost and confused in the middle of the ocean, a string of islands. ठीक है, तो to be all at sea, पूरी तरीके से समुद्र में, समुद्र में, अब आप समुद्र में जाओगे तो होगा क्या, अचानक से आपको कोई समुद्र में छोड़ दे, सब कुछ गायब और पूरी तरीके से हर चीज सिचुएशन किसमें आ जाएगी, कंफ्यूजन में। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा लॉस्ट एंड कंफ्यूज्ड। देखिए जो ये सीरीज चल रही है हमारी, ये सीरीज लंबी चलेगी वो कैप्स की, एंड ट्रस्ट मी अगर आप रेगुलर इसको फॉलो करते हो तो इससे आप सारे क्वेश्चंस अपने प्रिपेयर कर सकते हो, क्योंकि इंपॉर्टेंट जो है वो क्वेश्चंस कलेक्ट किए हैं। जैसे जैसे सीरीज, जैसे जैसे डे वाइज लेक्चर्स इंक्रीज होते रहेंगे, अकॉर्डिंगली आपका जो लेवल है क्वेश्चंस का वो भी इंक्रीज होगा। क्यों? क्योंकि हमें पूरी तरीके से तैयारी करनी है, क्वेश्चन इजी हो या टफ हो, दोनों को हमें फेस करना है, राइट। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। To take to one's heels, what is the meaning of to take to one's heels? ठीक है, वंस हील्स मतलब रन अवे, वहाँ से क्या करना, भाग जाना, टू रन अवे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। फिर आता है to bite the dust. To bite the dust क्या होता है? Eat voraciously, have nothing to eat, eat roots, या फिर टू फेल। अब देखिए यूज किस तरीके से आ, करना है आपको, या सेंटेंस में किस तरीके से इसका यूज होगा। इसका करेक्ट आंसर होगा आपका D, to fail, to bite the dust, to fail, या फिर आप कह सकते हो to come to an end. आपने किसी काम को स्टार्ट किया लेकिन क्या हो गया, आप उसमें फेल हो गए, तो अब यहाँ पे जाके वो काम आपका क्या हो गया, स्टॉप हो गया, ठीक है। तो your work come to an end, ठीक है, यू फेस फेलियर, आप वहाँ पे फेल हो गए, ठीक है। आपने काम की स्टार्टिंग अच्छी की लेकिन लास्ट में आते आते वो क्या हुआ, आपको फेलियर का सामना करना पड़ा। So to bite the dust होता है टू फेल या फिर कम टू एन एंड। किसी भी तरीके से कुछ भी आ सकता है, ज़रूरी नहीं है कि इसका रटा रटाया जो मीनिंग होगा वो टू फेल ही होगा। इसीलिए मैं आपको बाबा बोल रही हूँ कंसेप्चुअल बेस से पढ़िए।
अब देखिए, a bolt from the blue, a bolt from the blue, इसका क्या आंसर हो सकता है? A delayed event, an inexplicable event, an unexpected and unpleasant event, and unpleasant event. Unpleasant होता क्या है? बहुत जगह अनप्लेजेंट अनप्लेजेंट आ रहा है, अनएक्सपेक्टेड। अनप्लेजेंट मतलब एक तो होता है प्लेजेंट जो आपको अच्छा लगता है, ठीक है, अच्छा हो वो, सूदिंग हो। एक होता है unpleasant which that could be harsh, ठीक है, रफ, जो आपको सुनने में अच्छा ना लगे, ठीक है, महसूस करने में ना अच्छा लगे। So that is called unpleasant. Unpleasant weather अच्छा नहीं है, क्यों? बहुत तेज तेज हवाएँ चल रही है, आंधी चल रही है, बहुत गर्मी पड़ रही है, so weather is very unpleasant, ठीक है। मानसून वेरी प्लेजेंट, अच्छी अच्छी हवा चलती है, बारिश होती है, सो वो अच्छा सूदिंग है। तो अनप्लेजेंट एंड प्लेजेंट। अब देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा बोल्ट फ्रॉम द ब्लू का an unexpected and unpleasant event, एक ऐसा इवेंट जिसको आपने इमेजिन ना किया हो, जिसको आपने एक्सपेक्ट ना किया हो और जो कि अनप्लेजेंट हो, right. So C is the correct answer. Then cold comfort, what is cold comfort? Cold comfort होता है स्लाइट सेटिस्फैक्शन। जैसा कि कोल्ड से ही आपको पता चल रहा है कि मिला लेकिन बहुत हल्का सा, बहुत स्लाइट सा। अब वो सेटिस्फैक्शन कुछ भी हो सकता है, मतलब आप ये बोल सकते हो कि इनएडुकेट कंसोलेशन, मतलब मान लीजिए आपकी ज़रूरत है, आप मान लीजिए बेरोजगार हैं, बहुत फेमिलियर मुद्दा मैं लेती हूँ, और आपको ज़रूरत है कम से कम बीस पोस्ट की, ठीक है, और आपको जो दी गई वो दी गई सिर्फ दो ही पोस्ट, तो ये क्या है? पुअर कंसोलेशन है, इनएडिक्वेट कंसोलेशन है, स्लाइट सेटिस्फैक्शन है। ज़रूरत बीस की थी, मिला तो पर दो ही। इसी तरीके से आप ये भी कह सकते हो कि मान लो आपको भूख थी कितनी चपाती की, आपको भूख थी फोर ब्रेड की, ठीक है, लेकिन उसकी जगह आपको एक ही ब्रेड मिली, मिली तो ऐसा नहीं है कि देखने को बिल्कुल नहीं मिली, नेग्लिजिबल नहीं मिली, लेकिन एक ही मिली, तो ये क्या देगा? आपकी हंगर को पूरी तरीके से तो नहीं खत्म करेगा ना, स्लाइट सेटिस्फैक्शन देगा। So that is called cold comfort. Okay, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। The reputed company is in the red due to recession, ठीक है, तो इज इन रेड मतलब इज इन डेंजर, ये तो इजी है। रिसेशन में कंपनी क्या आ गई? डेंजर में आ गई। Next, when the principal was entering the class All my friends quietly disappeared. क्या हो गया? वो सारे के सारे गायब हो गए। लीविंग मी अलोन, मुझे क्या छोड़ के, अकेला छोड़ के, टू फेस द म्यूजिक। अब आप समझ लो, कांड किसी और का किया हुआ भुगतना किसी और को पड़े। जैसे आप स्कूल में थे, क्या होता था, कॉपीज, अ, किसी और ने शेयर की, चौक कोई और फेंका, ये सब चीज़ें आई एम श्योर आपने ज़रूर, अ, एंजॉय भी की होगी और चाइल्डहुड में ये चीज़ें फेस की होगी। प्लीज़ शेयर करिएगा आप मुझसे कि सही बोल रही हूँ या गलत। सबने ऐसा ज़रूर किया होगा, चौक फेंकना तो किया किसी और ने, लेकिन जैसे ही टीचर ने एंट्री ली वो तो गायब हो गया और जो बचा उसको सारी चीज़ें फेस करनी पड़ी। तो टू फेस द म्यूजिक, इसका मतलब होता है टू बेयर द क्रिटिसिज्म, ठीक है, टू बेयर द क्रिटिसिज्म या फिर टू ओन द रिस्पॉन्सिबिलिटी। किया किसी और ने और सारी जिम्मेदारी क्या हो गई, आपके ऊपर आ गई, आपने उस जिम्मेदारी को ओन किया। तो अब <coughs> सॉरी, जो क्रिटिसिज्म जो भी सुनना पड़ा या जो भी हुआ वो आपको अकेले को, लीविंग मी अलोन, जो अकेला रह गया उसको फेस करना पड़ा, right. Now we know that he is the one responsible for the discord, but as he is well connected, all we can do is send him to Coventry. ठीक है, कोवेंट्री मतलब, अ, एक तरीके से आप किसी को हटा दें, उसको कहीं ऐसी जगह पे भेज दें, ठीक है। तो क्या कर सकते हैं वो, कि वो बहुत अच्छे से कनेक्टेड था, इसलिए बस वो यही कर सकते हैं कि उसको, उसका बायकॉट कर सकते हैं। The noble man gave up the ghost, ठीक है, मैन कैसा था, noble, and he gave up the ghost. तो गेव अप द घोस्ट का मतलब क्या होता है, डाइड, अ, ये वो खत्म हो गया, अ, या फिर एक्सपायर हो गया, या फिर आप कह सकते हो कि ही स्टॉप्ड वर्किंग। अगर यही क्वेश्चन, ये तो मान लीजिए किसी, अ, ह्यूमन बीइंग से कनेक्टेड है, अगर यही क्वेश्चन कुछ टेक्निकल ऐसा सेंटेंस आ जाता, कुछ मैकेनिकल वर्क से रिलेटेड आ जाता, तो वहाँ पे डेड का क्या सेंस होता? फिर कहीं आपके दिमाग में ये नहीं आना चाहिए कि ये तो मशीनरी है, ये तो टेक्निकल पार्ट है, ये तो कुछ और है, टेक्नोलॉजी है, तो ये कैसे, अ, क्या कहते हैं, मर सकता है। फिर वहाँ पे, वहाँ पे भी ये क्वेश्चन सही होता, वहाँ भी इसका यूज सही होता, give up the ghost, but वहाँ पे सेंस क्या हो जाता, इट स्टॉप्ड वर्किंग, ठीक है, डेड का मतलब यही तो होता है। तो वहाँ पे मतलब हो जाता stopped, sorry double P D होगा, स्टॉप्ड वर्किंग। तो इसी से जो है समझ में आता है कि यूसेज किस तरीके से है। तो कंसेप्चुअल बेस अगर आपका होगा तो आप किसी भी सेंटेंस में आंसर उसका निकाल लोगे।
चलिए, he was down in the mouth as he was defeated in the elections. Down in the mouth and he was defeated in the elections. Defeated मतलब हारा हुआ, ठीक है, उसको किसी ने क्या कर दिया, इलेक्शंस में हरा दिया। तो नेचुरली क्या होगा, down in the mouth, very depressed, full of grief, ठीक है, उदास हो गया, डिप्रेशन में चला गया, उसे बुरा लगा हार के, किसी को भी नहीं अच्छा लगेगा, ठीक है। Sorry, B is the correct answer. Next, they say join the army to drink life to the lees. They say join the army, weightage देखिए इसकी, to drink the life, sorry, to drink life to the lees, मतलब कोई भी चीज हो, you should enjoy that cup of coffee. सबकी लाइफ में प्रॉब्लम्स तो बहुत आती है, लेकिन उसमें से जो बेटर पार्ट होता है उसको देख के पॉजिटिव रह के, जो कि मैं हमेशा कहती हूँ यू शुड बी पॉजिटिव, ताकि चीज़ों को आप और बेटर कर सकें। नेगेटिविटी में जाके चीज़ों को आप और ख़राब ही कर सकते हो, you won't be able to repair anything, ठीक है। ट्राई टू अंडरस्टैंड मैं बोलना क्या चाह रही हूँ। इसका मतलब है कि to have a life full of adventures, to have a life full of adventures. अब एडवेंचर्स का ज़रूरी नहीं है कि, अ, वही एडवेंचर्स ही हों कि, अ, बहुत लॉन्ग जंप और ये सारी चीज़ें। मतलब ये होता है कि appreciate finer things whatever you have in your life. जो आपकी लाइफ में है, जो चीज़ें हैं, उसको <coughs> क्या करें आप, अ, अप्रिशिएट करें कि जो है हमारे पास वो अच्छा है। ओके, सॉरी थोड़ा सा थ्रोट इन्फेक्शन है इसलिए बीच बीच में प्रॉब्लम हो रही है। तो, अ, C is the correct answer, to drink life to the lees, ठीक है। Next, the car in the backyard is proving to be a white elephant. I hope ये सभी को इसका आंसर आता होगा। और हाँ, एक चीज़ मैं हमेशा बोलती हूँ, जो भी testseries हमारी चलती है, लिटरेरी टर्म्स की testseries हमारी ऑलरेडी ख़त्म हो चुकी है, उसको आप ज़रूर देखें, क्योंकि उस testseries में वो सारे क्वेश्चंस हैं जो कहीं ना कहीं पूछे गए हैं, चाहे वो टीजीटी पीजीटी हो, चाहे वो डी ट्रिपल एस बी हो, केवीएस का एग्जाम हो, या फिर कहीं और पे जीआईसी का एग्जाम हो, एलटी का एग्जाम हो, लास्ट ईयर के सारे क्वेश्चंस उसमें इंक्लूड किए गए हैं और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उनको आप ज़रूर देखें, ज़रूर से आपको उसको प्रिपेयर करना चाहिए। I provide you link in description box. मेहनत बस थोड़ी सी इतनी करनी है कि जो मैंने कहा वो सुनना है और जा करके उसको देखना है, या फिर मैं आपको आई बटन में दे दूंगी, ठीक है। एक बार ज़रूर उसको टेस्ट करिएगा और आपके कितने आंसर्स करेक्ट होते हैं वो ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मुझे भी अच्छा लगता है कि आप लोग इंटरेक्ट करते हो, अपने आंसर्स देते हो, ठीक है। लास्ट टाइम भी आपने बताया था, thank you so much for that. अच्छा लगता है कि आप वैल्यू देते हो। The car, uh, in the backyard is proving to be a white elephant. ठीक है, तो वाइट एलिफेंट है मतलब कि कॉस्टली तो है, कॉस्टली एंड यूजलेस पोजीशन। इसका जो आंसर होगा वो होगा बी, कि कॉस्टली तो है लेकिन बेकार है, यूजलेस है। कि मतलब जो कार हमारे बैकयार्ड में पड़ी हुई है उस पर खर्चा भी बहुत आ रहा है और वो उतना आपको रिवर्ट भी नहीं दे रही है, रिटर्न भी नहीं दे रही है, मतलब खर्चीला भी और बेकार भी। तो यूजलेस भी हो गया और क्या हो गया, वाइट एलिफेंट कॉस्टली भी हो गया। ठीक है, तो यही है इसका correct answer B. Now she bought her new house for a song very cheaply, on loan, at a loss, very easily. ये क्वेश्चंस हमें बहुत इजी लगते हैं, अरे ये तो हमें आता है, लेकिन इनका यूज़ बहुत ज़रूरी है, स्पेशली जब ये क्वेश्चंस आपको पैराग्राफ में मगअप करके दिए जाते हैं, उसमें मिक्स करके जा, दिए जाते हैं, उसमें पूछा जाता है, तब आपको अच्छे से उसका मतलब समझ में आना चाहिए, तो आप उसका आंसर एकदम एक्यूरेटली दोगे। ठीक है, तो she bought her house for a song मतलब कैसा, तो बहुत चीपली, मतलब बहुत uh, कम प्राइस पे, at a very low cost. ठीक है, ये भी आप कह सकते हो। तो अगर यहाँ पे हो कि at a very low cost, ठीक है, तो आ, वो भी आपका आंसर करेक्ट होगा, और वेरी चीपली वो भी आपका आंसर करेक्ट है, क्योंकि इन सारे ऑप्शंस में से आपके पास चीपली ही है। A is the correct answer. Now Raju had given up doing exercise after surgery. Given up, आपको पता है गिव अप करने का मतलब क्या होता है। गिव अप करने का मतलब स्टार्टिंग तो होती नहीं, सीखना तो होता नहीं, कंटिन्यूएशन तो बिल्कुल ही नहीं होता। तो इसका आंसर आपका होगा स्टॉप्ड। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा आपका, stop. D is the correct answer. और साथ ही साथ हम एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट भी यहाँ डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि नए व्यूअर्स हमारे साथ में जुड़ते रहते हैं एस्पिरेंट्स, तो हमारी यूट्यूब फैमिली बढ़ भी रही है। और मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगी कि आप भी चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि जो भी न्यू नोटिफिकेशन हो, जो testseries इतनी इंपॉर्टेंट चल रही है, जब तक एग्जाम नहीं हो जाता ये चलेगी हमारी कंटिन्यू, आपके लिए हेल्पफुल हो सके, तो आप चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो स्टॉप्ड इसका करेक्ट आंसर होगा। कोई चीज़ आप गिव अप कर देते हो, जब हार मान लेते हो, तो वहाँ पे आप स्टॉप कर देते हो। इसीलिए मैं हमेशा कहती हूँ गिव अप मत करो, एक बार नहीं हुआ, दो बार नहीं हुआ, तीन बार भी नहीं हुआ, चौथी बार में ज़रूर होगा, क्योंकि मेहनत कभी भी विफल नहीं जाती। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Ashok had all fair weather friends. ठीक है, Ashok had all fair weather friends.
Friends who face difficulties calmly, calmly मतलब जो एकदम शांति से क्या कहते हैं डिफिकल्टीज होती है उसको फेस करते जाते हैं। फेवरेबल फ्रेंड्स, अच्छे फ्रेंड्स जो आपका फेवर करते हैं। Friends who desert you in difficulties, जो आपको वीराने में छोड़ जाते हैं, मतलब जैसे एक डेजर्ट होता है, बैरन लैंड होती है, जस्ट इन दैट वे एकदम अकेला छोड़ के चले जाते हैं, जाओ चाहे जैसी भी कंडीशन में, सुन लिया मैंने, एक कान से सुना एक कान से निकाल दिया, कोई हेल्प नहीं की। रिलायबल फ्रेंड्स, जो कि वाकई में रिलायबल फ्रेंड्स होते हैं और जिनके पास में रिलायबल फ्रेंड्स होते हैं वो बहुत लकी होते हैं, ऐसा मेरा मानना है। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पढ़ाई तो हम करते ही हैं, लेकिन साथ-साथ में इस तरीके से डिस्कशन करके हम चीज़ों को और बेहतर तरीके से याद रख सकते हैं। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका आंसर सी। क्यों होगा? Fair weather friends, friends who desert you in difficulties, ऐसे फ्रेंड्स जो आपको डिफिकल्टीज में आपका साथ छोड़ के चले जाएं, डिफिकल्टीज में भी आपकी हेल्प नहीं करें, तो वो फ्रेंड्स हैं ही नहीं, वो सिर्फ सेल्फिश लोग हैं, ठीक है। और आप ऐसे सेल्फिश और नेगेटिव लोगों से एकदम दूर रहिए अगर आपको सक्सेस चाहिए तो। Since the company has lost a good deal of time and money, you will have to make good the loss. ठीक है, you will have to make good the loss मतलब compensate for the loss. Compensate क्या होता है? किसी चीज को, अ, रिपेयर करना, किसी चीज को किसी चीज के साथ में बराबर में ला देना। आपने बिगाड़ तो दिया, लेकिन अब आप क्या बोलोगे, मैं इसको कंपनसेट कर दूंगा किसी भी तरीके से, चाहे वो आप उसको उस सिचुएशन को नॉर्मलाइज करके करो या फिर उस चीज़ के बदले कोई चीज़ ऐसी करो या दे दो जिससे उसका काम निकल जाए, ठीक है, कंपनसेट फॉर द लॉस। जैसे कि मान लो कोई मोबाइल है, आपने अपने फ्रेंड का या अपने सिस्टर या ब्रदर का तोड़ दिया, अब उसका तो सारा काम हैंग हो गया, वो काम नहीं कर पा रहे, तो आप एक दूसरा मोबाइल दे दे, तो ये कंपनसेशन हुआ ना, सिचुएशन को आपने नॉर्मलाइज कर दिया, जो डिफिकल्टी थी उसको आपने you try to solve it, ठीक है, तो compensate the loss. So friends, I hope आपको ये वीडियो बेनिफिशियल लगा हो, यूजफुल लगा हो। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक बटन ज़रूर हिट करिएगा, क्योंकि इससे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और भी ज़्यादा काम करने के लिए, और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाने के लिए। और आगे आपको ये वीडियोस मिल सके टाइमली, ये सारी testseries आप देख सको, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आपसे मिस हो जाए तो वो नोटिफिकेशन आपको याद दिला दे कि आपको अपनी तैयारी नहीं छोड़नी है, उसमें आपको रेगुलर बने रहना है। आप वीडियो को एक से दो बार भी देखते हो तो इजीली आपको ये क्वेश्चंस आपके माइंड में भी रहेंगे और आप एक अच्छा गुड कलेक्शन ऑफ क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे, एक रेगुलरिटी में आप बने रह सकते हैं, एक अच्छी हैबिट डेवलप कर सकते हैं।
ठीक है। एंड all these things are free of cost, आपको कोई इसका पैसा नहीं देना। साथ ही में हम लिटरेचर में भी पूरा सिलेबस कवर कर रहे हैं साइड बाय साइड। मैं वीक में आपको एक से दो वीडियोस दे ही देती हूँ, उसके भी ग्रामर के साथ साथ कि, आ, आप पोएम्स वगैरह प्रिपेयर कर सकें, और पूरा लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन होता है। जो एक्सप्लेनेशन, अ, जिसके लिए आप जा कर के इतने पैसे पे करते हो वो आपको यहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, एंड विथ ऑथेंटिसिटी, एकदम ऑथेंटिक चीज़ें होती है जो भी होती है। और आप अपना फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें, वीडियो आपको कैसा लगा, क्या चेंजेस आप चाहते हो, क्योंकि आपके फीडबैक से वीडियोस में इम्प्रूवमेंट्स हो सकती हैं जो कि आपके लिए बेनिफिशियल होगी, ठीक है। तो, अ, कमेंट ज़रूर करिएगा आपको कैसा लगा video, and thank you so much for watching and giving your precious time. Stay tuned for another video. Thank you.